Hi and welcome to our channel. आज पढ़ेंगे लेवल्स ऑफ teaching का third level, reflective level of teaching. इससे पहले हमने मेमोरी लेवल और अंडरस्टैंडिंग लेवल को डिटेल में एक्सप्लेन किया है, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। तो हमने पढ़ा था कि teaching के तीन लेवल्स हैं। पहला है मेमोरी लेवल, जो एकदम बॉटम में होता है और जिसका कंसर्न यह होता है कि टीचर स्टूडेंट को सिर्फ फैक्ट्स याद करवाएगा, उसे सिर्फ चीज़ों को याद करवाना है। फिर आता है अंडरस्टैंडिंग लेवल, जिसमें क्या था कि अब कॉन्सेप्ट को समझाना है स्टूडेंट को, ताकि स्टूडेंट उस कॉन्सेप्ट पे एकदम मास्टरी कर पाए, मतलब उसका एकदम अच्छे से वो कॉन्सेप्ट को समझ जाए। अब उसके बाद आता है थर्ड लेवल और टॉप मोस्ट लेवल, वो है रिफ्लेक्टिव लेवल। इसका कंसर्न क्या है अभी हम पढ़ेंगे। तो reflective level of teaching, highest level of thoughtfulness of teacher and student. अब ये क्या है, ये सबसे ऊपर का लेवल है। तो इसमें जो थॉटफुलनेस है, यानी जो सोच विचार करना है, वो सबसे ज़्यादा है टीचर का भी और स्टूडेंट का भी। यानी पहले मेमोरी लेवल पे स्टूडेंट ने सब कुछ याद कर लिया, फिर अंडरस्टैंडिंग लेवल पे उसने समझ लिया पूरे कॉन्सेप्ट को। अब उसने जो समझा है, उसने जो भी सीखा है इतने दिनों से, उसको अब वो रिफ्लेक्टिव लेवल पे आके अप्लाई करेगा रियल लाइफ सिचुएशन पे। तो जब हम कोई भी चीज़ अप्लाई करेंगे या मान लो प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे, तो उसमें जो थॉटफुलनेस है, जो थिंकिंग एबिलिटी है, वो सबसे ज़्यादा होगी। तो इसमें क्या है, highest level of thoughtfulness includes both memory and understanding. तो ऑब्वियसली पहले मेमोरी लेवल और फिर अंडरस्टैंडिंग लेवल को पार करने के बाद ही कोई रिफ्लेक्टिव लेवल पे आएगा। तो ये जो मेमोरी और अंडरस्टैंडिंग लेवल है, ये इसका बेस है, तो रिफ्लेक्टिव लेवल पे ये दोनों भी आ जाते हैं। प्रॉब्लम सेंटर्ड teaching, अब इसमें क्या है, मैंने बोला कि वो प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं, तो ये मेनली क्या है, प्रॉब्लम सेंटर्ड teaching है। यानी इसमें टीचर मेनली स्टूडेंट से प्रॉब्लम सॉल्व करवाता है और स्टूडेंट प्रॉब्लम सॉल्व करते करते ही सीखता है। ऑल्सो कॉल्ड इंट्रोस्पेक्टिव लेवल, इसको इंट्रोस्पेक्टिव लेवल भी बोला जाता है, ये याद कर लीजिएगा। तो इसका मतलब क्या है कि इंट्रोस्पेक्शन करना मतलब जो हम जब खुद पे ही, खुद के बारे में मतलब अपने मन में कुछ सोचते हैं, यानी और सोच के उस अपना कुछ आइडिया देते हैं, तो मतलब जो उन्होंने सीखा है स्टूडेंट्स ने पहले, अब उसको वो यूज़ करके, जो उसका अंडरस्टैंडिंग है उसको यूज़ करके, उसको सोच विचार करके वो उस प्रॉब्लम को सॉल्व करेगा। तो इसमें वो क्या करेगा, इंट्रोस्पेक्शन वो करेगा। It has roots in cognitive field theory और गोल इनसाइट थ्योरी। ये जो दो थियोरीज है, मतलब कॉग्निटिव फील्ड थ्योरी गोल इनसाइट थ्योरी, इनमें रिफ्लेक्टिव लेवल की बात की गई है। फिर है teacher does not deliver knowledge directly और फोर्सफुली। अब देखिए इस बात को समझिए कि इस लेवल पे आके टीचर डायरेक्टली स्टूडेंट को कुछ नहीं बताएगा, यानी डायरेक्टली या फोर्सफुली मतलब अपने ही हिसाब से जो उसे मन हुआ, या फिर एकदम डायरेक्टली जो नॉलेज है जो सिखाना वो चाहते हैं वो एकदम डायरेक्टली स्टूडेंट को नहीं सिखाएगा। Teacher puts a problem before students and let them utilize their creative thinking to solve it. Exactly, यही important है रिफ्लेक्टिव लेवल में कि टीचर एक प्रॉब्लम स्टूडेंट के सामने प्रेजेंट करता है कि देखो तुम्हारे सामने ये प्रॉब्लम है। अब टीचर उस प्रॉब्लम का सल्यूशन खुद नहीं बताएगा, डायरेक्टली नहीं बताएगा, स्टूडेंट को सोचने देगा कि वो खुद सोच के अपना जो क्रिएटिव थिंकिंग है यानी प्रॉब्लम सॉल्व करने की जो एबिलिटी है, अपना थिंकिंग को वो खुद यूज़ करे और खुद इस प्रॉब्लम का सल्यूशन निकाले। तो इसमें टीचर खुद डायरेक्टली कुछ नहीं करता, गाइड करता है स्टूडेंट्स को। इट डेवलप्स, इस लेवल पे क्या डेवलप होता है? लॉजिक एंड रीजनिंग। स्टूडेंट को लॉजिकली सोचना, रीजनिंग करना, मतलब किसका क्या रीज़न हो सकता है, मतलब जो एनालिटिकल थिंकिंग है, जो हम कभी भी किसी चीज़ के साथ किसी चीज़ को रिलेट करते हैं, लॉजिकली रीजनिंग करते हैं, उस चीज़ को करने का जो एबिलिटी है वो डेवलप होता है। इंटेलेक्चुअल थिंकिंग, वही कि एकदम दिमाग से दिमाग लगा के लॉजिकली सोचना। प्रॉब्लम सॉल्विंग एबिलिटी, स्टूडेंट्स का जो प्रॉब्लम रियल लाइफ में प्रॉब्लम सॉल्व करने का जो एबिलिटी है वो इससे डेवलप होता है, क्योंकि इससे पहले वो प्रॉब्लम सॉल्व नहीं कर रहा था, वो पहले तो सब कुछ मेमोरी लेवल पे याद कर रहा था और फिर अंडरस्टैंडिंग पे आके वो समझ रहा था। हाँ, अंडरस्टैंडिंग पे उसे सब्जेक्ट मैटर पे कंप्लीट कमांड था, यानी वो एकदम कंप्लीट कंप्लीटली डिटेल में जाके उस चीज़ को समझ रहा था, लेकिन वो अप्लाई नहीं कर रहा था, मतलब रियल लाइफ में उसे कैसे यूज़ करना है उसे वो तब तक नहीं पता था। इस लेवल पे आके वो खुद अपना जो नॉलेज है उसका यूज़ करेगा तो प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए, तो रियल लाइफ में प्रॉब्लम सॉल्व करने की जो एबिलिटी है वो इससे डेवलप होगा। डिसीजन मेकिंग एबिलिटीज़, और डिसीजन मेक करना मतलब खुद वो सोच रहा है तो क्या करना है वो खुद डिसीजन लेगा। Apply their understanding in reality, exactly जो उसने सीखा है उसको रियल लाइफ में, रियलिटी में कोई प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए अप्लाई करेगा। Building ideas and thoughts, student खुद अपना आइडिया थॉट्स को बिल्ड करेंगे, वो अपना सोचेंगे, मतलब जो बुक्स में लिखा है या टीचर ने बताया है उसे नहीं, खुद सोचना, ठीक है। ओरिजिनल थिंकिंग मतलब वो खुद सोचेंगे, किसी के, किसी का कॉपी नहीं करेंगे कि हाँ बुक में वो लिखा है, उस जगह वो लिखा है, नहीं, वो खुद उस प्रॉब्लम का सोल्यूशन अपने दिमाग से निकालेंगे। उनका जो थिंकिंग होगा, आइडिया होगा, थॉट होगा, वो उनका होगा, ओरिजिनल होगा। Highest role of critical thinking, इस लेवल पे जो क्रिटिकल थिंकिंग है, यानी जब भी हम कोई भी चीज़ सीखते हैं उसे अपने दिमाग में बैठाते हैं, फिर उसको अच्छे से एनालिसिस करते हैं, समझते हैं और फिर उस पर अपना रिव्यू देते हैं। तो इस क्रिटिकल थिंकिंग का इसमें बहुत ज़्यादा रोल है। देखो रिफ्लेक्टिव मतलब क्या, कोई भी चीज़ हम पहले समझ लेंगे फिर उस पर हम रिफ्लेक्ट करते हैं, यानी जो हमने सीखा है, जो हमारे अंदर नॉलेज है, उसको हम बाहर निकाल के कुछ मतलब यूटिलाइज करके कोई चीज़ उसका काम में आ सकता है। यूटिलाइज करना मतलब पहले तो रिफ्लेक्ट हम कब करेंगे, जब हमें अंडरस्टैंडिंग होगी। अगर हमें किसी चीज़ का अंडरस्टैंडिंग ही नहीं है तो हम उसे रिफ्लेक्ट तो कर ही नहीं सकते। तो रिफ्लेक्टिव लेवल यही पे आएगा कि जब हमें ऑलरेडी अंडरस्टैंडिंग है उसको हम रिफ्लेक्ट कर रहे हैं, यानी उसको हम अब यूज़ कर रहे हैं, हमारी जो थिंकिंग है अब उसको यूज़ करके हम प्रॉब्लम सॉल्व कर रहे हैं। प्रोपोनेंट कौन है? हंट। हंट को रिफ्लेक्टिव लेवल का प्रोपोनेंट बोला जाता है। तो इस लेवल पे टीचर का रोल क्या होता है? Role of teacher democratic, not authoritarian. इसमें टीचर डेमोक्रेटिक होता है, ऑथोरिटेरियन नहीं होता। यानी इसमें टीचर खुद अपने आप से ऑथोरिटी उसका उतना नहीं होता है, मतलब वो स्टूडेंट पे ऑथोरिटेटिव नहीं होगा। जैसे मेमोरी लेवल पे, अंडरस्टैंडिंग लेवल पे टीचर ऑथोरिटेरियन था, क्योंकि उसमें टीचर ही सब कुछ कर रहा था, टीचर ही समझा रहा था, कॉन्सेप्ट को याद करवा रहा था। लेकिन इसमें वो डेमोक्रेटिक है, यानी इसमें क्या हुआ कि वो स्टूडेंट को अपना एबिलिटी बढ़ाने दे रहा है, यानी वो स्टूडेंट को बोलेगा कि तुम सोचो, तो स्टूडेंट के बारे में भी वो सोचेगा, स्टूडेंट्स के जो आइडियाज़ है उसे भी वो आ, सुनेगा। तो वो क्या है, डेमोक्रेटिक है। सिर्फ खुद का जो उसका थॉट है वो नहीं वो अप्लाई करेगा, स्टूडेंट्स के बारे में स्टूडेंट ने क्या सोचा है उसको वो मेन सेंटर में रखता है। Doesn't impart knowledge directly, directly वो नॉलेज नहीं देगा। Let students make discovery, idea and conclusion. Student को डिस्कवर करने के लिए वो देंगे, मतलब स्टूडेंट्स को बोलेंगे कि तुम सोचो, आइडिया कंक्लूजन तुम निकालो इसका, ठीक है। Raises the question and initiates interaction. Question को वो खुद रेज करेंगे स्टूडेंट के सामने और इंटरेक्शन को शुरू करवाएंगे कि ये ऐसा ऐसा है, मतलब थोड़ा सा वो हेल्प करेंगे, लेकिन पूरा का काम स्टूडेंट को ही करना है, खुद वो पूरा का काम नहीं करेंगे। Develops thought process of student. Student का जो थॉट प्रोसेस है, जो थिंकिंग करने की एबिलिटी है, सोचना जो है, उसको वो इनिशिएट कर देते हैं, उसको डेवलप करते हैं। रोल ऑफ स्टूडेंट, इसमें स्टूडेंट क्या है, एक्टिव। इसमें स्टूडेंट सबसे ज़्यादा एक्टिव होता है क्योंकि इसमें स्टूडेंट को ही तो सब कुछ करना है।
थॉटफुल, स्टूडेंट इसमें थॉटफुल होता है क्योंकि उसी को सोचना है, उसी को डिसीजन लेना है, प्रॉब्लम सॉल्व करना है। क्रिएटिव, इसमें वो क्रिएटिव ऑब्वियसली है क्योंकि वही क्या करेगा, सोल्यूशन निकालेगा, वो खुद सोचेगा तो वो कुछ क्रिएट कर रहा है, ठीक है। सेल्फ मोटिवेटेड, जिसको हम बोलते हैं इंट्रिंसिक मोटिवेशन, यानी मोटिवेशन इस लेवल पर स्टूडेंट का खुद आएगा अंदर से, क्योंकि उसे खुद प्रॉब्लम सॉल्व करना है। अब अगर वो खुद मोटिवेटेड नहीं होगा कि मुझे प्रॉब्लम सॉल्व करना है, अगर वो हमेशा दूसरों पे डिपेंडेंट रहेगा कि वो कर दे, वो मेरा थोड़ा सा हेल्प कर दे, वो ये बता दे, तो वो खुद कभी कुछ नहीं कर पाएगा। इसलिए इसमें जो मोटिवेशन है स्टूडेंट का खुद का मोटिवेशन होता है कि मैं अपने आप से ये करूँगा, ये वो खुद अपने आप से खुद मोटिवेट करता है अपने आप को, इसलिए वो क्या कर पाता है, प्रॉब्लम को सॉल्व कर पाता है, सेल्फ हेल्प करता है वो। सोशली मोटिवेटेड फ्रॉम टीचर, हाँ इसमें टीचर भी मोटिवेट करता है स्टूडेंट को, और मतलब एक्सट्रिंसिक इंट्रिंसिक मतलब सोशल मोटिवेशन और सेल्फ मोटिवेशन दोनों ही है, लेकिन इसमें सेल्फ मोटिवेशन एकदम बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब हम देखते हैं Hunt's model. जैसे मेमोरी लेवल पे हर्बर्ट का मॉडल देखा था, अंडरस्टैंडिंग पे मॉरिसन का मॉडल देखा था, इसमें भी हम देखेंगे हंट का मॉडल। तो इस लेवल का फोकस और एम्फेसिस क्या है? To utilize acquired knowledge in real situation. जो एक्वायर्ड नॉलेज है, मतलब जो नॉलेज ऑलरेडी स्टूडेंट को है उसको यूटिलाइज करना जो एक्चुअल रियलिटी है उसमें। To develop rational thinking, creativity, यानी रैशनल यानी मतलब अच्छा कुछ एकदम जो लॉजिकल हो, जो हो सकता है ऐसा थिंकिंग लाना। क्रिएटिविटी, कुछ सॉल्व करने के लिए अपना क्रिएटिव थिंकिंग लाना, प्रॉब्लम सॉल्व करना, डिसीजन मेकिंग एबिलिटीज़, ये जो सारे एबिलिटीज़ है इसको डेवलप करना। To make students independent and have constructive thinking. Exactly independent होना यानी वो खुद वो प्रॉब्लम सॉल्व करे, वो किसी और पे डिपेंड ना करे, खुद अपना थिंकिंग यूज़ करके, अपना क्रिएटिवनेस यूज़ करके खुद सॉल्व करेंगे। कंस्ट्रक्टिव थिंकिंग यानी कंस्ट्रक्शन मतलब जब आप कोई भी चीज़ बनाते हो, क्रिएट करते हो, मतलब वो खुद कर रहे हैं ना, खुद कोई अच्छा चीज़ कर रहे हैं जिससे कुछ अच्छा हो सकता है, पॉजिटिव कुछ कर रहे हैं, तो कंस्ट्रक्टिव थिंकिंग। सिंटैक्स यानी इस मॉडल पे होता क्या है, क्या करना है। Teacher creates a problematic situation before students. Student के सामने टीचर क्या करेगा, एक प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन पहले रखेगा, मतलब किसी के सामने कोई प्रॉब्लम है। Students analyse the problem and formulate the hypothesis. अब स्टूडेंट क्या करेगा, उस प्रॉब्लम को एनालाइज करेगा और हाइपोथेसिस बनाएगा। हाइपोथेसिस क्या है कि मतलब वो कुछ सोचेगा कि क्या क्या हो सकता है। अब एक प्रॉब्लम है तो उसका रीज़न भी तो होगा ना, तो क्या क्या रीज़न हो सकता है, किस किस कारण से ये प्रॉब्लम आई है, उसका मतलब बहुत सारे कारण को वो अपने दिमाग में सोचेगा, उसको बोलते हैं हाइपोथेसिस, यानी क्या क्या हो सकता है, ऐसा एक प्लानिंग वो करेगा। अब देखो मैं एक एग्जांपल देती हूँ कि मान लो घर पे हाँ, एक प्रॉब्लम आई है कि आप घर पे काम कर रहे हो और अपना रूम का जो लाइट है वो थोड़ा सा मतलब धीमा होता जा रहा है, लाइट ठीक से नहीं जल रहा है, ट्यूबलाइट मान लो ठीक से नहीं जल रहा है। तो अब ये एक आपके सामने क्या आ गई, एक प्रॉब्लम आ गई। तो पहले क्या आया, सामने एक प्रॉब्लम होगा तभी आप उसे सॉल्व करोगे। अब आप उस प्रॉब्लम के एनालाइज कर रहे हो कि क्यों ये लाइट ठीक से नहीं जल रही, और आप हाइपोथेसिस बना रहे हो, मतलब आप इस प्रॉब्लम के पीछे का जो कारण है उसको सोच रहे हो कि क्या ये सिर्फ हो सकता है कि ये सिर्फ इस ट्यूबलाइट में ही प्रॉब्लम हो रही है इसलिए लाइट ठीक से नहीं जल रही, या हो सकता है कि आपके घर में जितने भी मतलब जहाँ से फ्यूज़ है, जहाँ से मेन आता है करंट, वहाँ पे कुछ प्रॉब्लम हुई है तो हो सकता है कि जो बाकी के रूम के लाइट्स है उसमें भी ये प्रॉब्लम हो, या फिर हो सकता है आपके पूरे एरिया में ही प्रॉब्लम है। तो ऐसे बहुत सारे कारण हो सकते हैं। तो आपने ऐसे कुछ हाइपोथेसिस बनाए। अब स्टूडेंट्स वेरीफाई द हाइपोथेसिस. अब स्टूडेंट जो भी उन्होंने अलग-अलग हाइपोथेसिस बनाए हैं उनको तो वेरीफाई करना होगा, तभी पता चलेगा कि एक्चुअल में हुआ क्या है। तो मान लो आपने अब क्या किया, जो आपने अलग-अलग कारण सोचा है उसको आप वेरीफाई करोगे। अब उसके लिए क्या करोगे, students collect data to test the hypothesis. अब हाइपोथेसिस को टेस्ट करना है तो डेटा कलेक्ट करना पड़ेगा, मतलब जानकारी लेनी पड़ेगी कि एक्चुअल में हुआ क्या है, हुआ क्या है। जिन जिन रीज़न को आपने सोचा है उन रीज़न को देखना पड़ेगा कि हाँ क्या सच में यही रीज़न है। तो मान लिया आपने आ, क्या किया कि घर पे जो बाकी के रूम्स के लाइट है उनको चेक किया कि क्या बाकी के लाइट्स में भी ये प्रॉब्लम आ रही है। तो आपने देखा कि हाँ ऐसा तो हो रहा है कि बाकी के लाइट्स में भी कुछ लाइट नहीं जल रही है, कुछ लाइट धीरे धीरे जल रही है, हो सकता है वोल्टेज कम हो, कभी कभी हो जाता है ऐसा। तो अब आपने सोचा कि क्या अब सिर्फ हमारे घर में ये प्रॉब्लम है या फिर पूरे एरिया में ये प्रॉब्लम है। तो आपने अपने नेबर के घर पे गए, वहाँ पे पूछा कि क्या आपके घर में भी ऐसा हो रहा है। तो आपको पता चला कि हाँ, उन्होंने बोला कि हाँ हमारे घर में भी कुछ लाइट्स नहीं जल रही है, कुछ लाइट्स का वोल्टेज कम आ रहा है, ठीक से नहीं जल रहा। तो आपको पता चला, मतलब ये जो आप हर एक हाइपोथेसिस को चेक कर रहे हो, मतलब पहले आपने अपने रूम्स के लाइट को चेक किए तो आपने ये एक रीज़न माना था कि हो सकता है कि हमारे सारे रूम के लाइट्स में प्रॉब्लम है, तो इस रीज़न को चेक करने के लिए आप डेटा कलेक्ट कर रहे हो, मतलब हर एक चीज़ को आप जानकारी ले रहे हो। फिर आप नेबर के घर गए तो वहाँ से जानकारी ली, मतलब आपने डेटा कलेक्ट किया अपने जो हाइपोथेसिस है उसको टेस्ट करने के लिए। तो आपको क्या पता चला कि जो प्रॉब्लम है वो सिर्फ आपके घर में नहीं है, पूरे एरिया में ही प्रॉब्लम है, यानी जो एक्चुअल प्रॉब्लम है वो मेन लाइन से है। तो इसको बोलते हैं अपने हाइपोथेसिस को टेस्ट करना। अब आपने क्या किया, अब आपको पता चल गया कि हर रीज़न क्या है, हाइपोथेसिस इज टेस्टेड। अब हाइपोथेसिस टेस्ट हो गई कि हाँ जो प्रॉब्लम है पूरा तो एरिया का ही है, they they can derive conclusion. मतलब ये तो मैंने घर का एग्जाम्पल दिया, मतलब ऐसे स्टूडेंट्स करेंगे कि हाइपोथेसिस बनाएंगे कि क्या क्या रीज़न हो सकते हैं, फिर हर एक रीज़न को वो टेस्ट करेंगे डेटा कलेक्ट करके।
फिर जिस पे जो डेटा है वो सपोर्ट करेगा जिस हाइपोथेसिस को, तो हो गया कि हाँ यही रीज़न है, और जब रीज़न पता चल गया अब सोल्यूशन भी निकल जाएगा। तो इसमें क्या हुआ कि स्टूडेंट ने खुद किया ना ये, तो उन्होंने खुद अपना थिंकिंग लगाया। इवेल्युएशन और सपोर्ट सिस्टम, तो ये हो गया सिंटैक्स के कैसे कैसे होगा। अब रिफ्लेक्टिव लेवल पे स्टूडेंट को इवेल्युएट कैसे करना है। नो ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस, इसमें कुछ ऑब्जेक्टिव एमसीक्यू टाइप क्वेश्चन नहीं होता है। सब्जेक्टिव और एसे टाइप इज यूज्ड. हो सकता है कि सब्जेक्टिव टाइप मतलब ब्रॉड क्वेश्चन, एसे टाइप, हाँ थीसिस, ऐसा हो सकता है। ऐसे क्वेश्चंस मतलब ऐसे तरीके के इवेलुएट किया जा सकता है, क्योंकि इसमें तो मतलब ऐसा नहीं है कि स्टूडेंट की जो सिर्फ मेमोराइज करने की एबिलिटी है उसको चेक किया जा रहा है, या फिर सिर्फ उसने थियोरेटिकली कंसेप्ट को समझा है कि नहीं ये टेस्ट किया जा रहा है। तो सिर्फ इसमें क्या होगा, ऑब्जेक्टिव से नहीं होगा, सब्जेक्टिव हो सकता है। इसमें इवैल्यूएशन किस चीज़ का होता है, evaluation of pupils competency to solve problem, मतलब वो प्रॉब्लम को सॉल्व कर पाते हैं क्या नहीं, कॉम्पिटेंसी यानी उनकी एबिलिटी है, है या नहीं सॉल्व करने का, इसको चेक किया जाता है। इन्वॉल्वमेंट इन प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन, वो प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन में क्या इन्वॉल्व होते हैं, क्या वो एक्टिवली पार्टिसिपेट करते हैं उसको सॉल्व करने के लिए। डेवलपमेंट ऑफ इंटेलेक्चुअल कैपेबिलिटीज़, उनका इंटेलेक्चुअल कैपेबिलिटी कितना है, वो कितना सोच सकते हैं, कितना डिसीजन ले सकते हैं, उसको टेस्ट किया जाता है। मेरिट्स, अब इस लेवल के एडवांटेजेस क्या है, student centred not teacher centred. ये टीचर सेंटर्ड नहीं होता क्योंकि इसमें टीचर सिर्फ गाइड करते हैं, मेन जो कंसर्न है वो स्टूडेंट का है, स्टूडेंट ही खुद एक्टिवली काम करते हैं, खुद एंगेज होते हैं प्रॉब्लम में, तो ये है student centred. Problem centred not subject centred. इसमें जो मेन मतलब सब्जेक्ट पे, मतलब एक ही सब्जेक्ट पे ही पूरा teaching है ऐसा नहीं होता। जैसे अंडरस्टैंडिंग पे क्या होता है कि सिर्फ एक ही सब्जेक्ट को पढ़ाना है, लेकिन इसमें प्रॉब्लम पे फेस्ड है, किसी एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट पे नहीं। हाईली थॉटफुल है तो ये एक एडवांटेज है। ओपन फ्लेक्सिबल क्लासरूम एनवायरनमेंट, जो क्लासरूम का एनवायरनमेंट है यानी जिस जहाँ पे स्टूडेंट पढ़ रहा है वो बहुत ही ओपन है, वाइड है, फ्लेक्सिबल है, मतलब एकदम रिजिड नहीं है, ठीक है। Freedom of students from rigid course, students को फ्रीडम मिलता है, मतलब फ्रीडम मिलता है मतलब ये नहीं कि वो कुछ भी कर सकता है, लेकिन जो एकदम रिजिड स्ट्रिक्ट होता है वैसा नहीं होता कि सिर्फ इसी सब्जेक्ट को पढ़ना है, इससे बाहर हम कुछ नहीं करेंगे, ऐसा नहीं होता। वो फ्री है अपना थिंकिंग देने के लिए, अपना सोच अप्लाई करने के लिए वो फ्री है। Most appropriate for higher studies, जब लोग हायर स्टडीज़ पे जाते हैं, जैसे मान लो रिसर्च करते, पीएचडी करते, उसमें ये रिफ्लेक्टिव लेवल सबसे ज़्यादा काम आता है, क्योंकि उसमें जो स्टूडेंट्स हैं वो एक्चुअली में प्रॉब्लम ही सॉल्व करते हैं। Interaction between teacher and student is active, और इस लेवल पे जो टीचर और स्टूडेंट के बीच का इंटरेक्शन है, मतलब उसका आप, उनका आपस में जो डिस्कस करना है वो सबसे ज़्यादा होता है।
डीमेरिट्स क्या है इसके? आ, कुछ लिमिटेशंस भी हैं, जैसे बोल रहे कि not appropriate for lower classes, क्योंकि ये बच्चों के लिए या एकदम लोअर क्लासेस के लिए अप्रोप्रिएट नहीं होगा। Only for those who are matured and intellectual level, मतलब जो इंटेलेक्चुअली बहुत ही ज़्यादा कैपेबल है उनको ही ये करना आएगा, क्योंकि जो उतना सोच नहीं सकते, प्रॉब्लम सॉल्व उतना नहीं कर सकते, इंटेलेक्चुअल कैपेबिलिटीज़ जिसमें कम है उनके लिए ये उतना अप्रोप्रिएट नहीं है। स्टडी मटेरियल्स आर स्कैटर्ड, मतलब जो स्टडी मटेरियल है वो उतना ऑर्गेनाइज नहीं है, क्योंकि इसमें कोई एकदम एक ही स्टडी मटेरियल नहीं होता, बहुत ज़्यादा जो स्टडी मटेरियल है वो वाइड होता है, स्कैटर्ड होता है, ऑर्गेनाइज्ड नहीं होता। No organised and systematic teaching environment, और teaching एनवायरनमेंट भी एकदम ऑर्गेनाइज्ड नहीं होता है, क्योंकि इसमें टीचर तो हमेशा स्टूडेंट को कुछ बताएगा नहीं, वो बस जब भी स्टूडेंट को कोई प्रॉब्लम आया तो वो गाइड कर देंगे कि हाँ तुम ऐसे नहीं वैसे करो, लेकिन काम स्टूडेंट को करना है तो उतना सिस्टमेटिक तरीके से, मतलब एक ही जगह बैठ के रोज़ ही स्टूडेंट टीचर को पढ़ा रहे, ऐसा उतना नहीं होता। ओके, तो ये था रिफ्लेक्टिव लेवल। और अब हम लास्ट में जो तीनों लेवल है उसको एक कंपैरिजन चार्ट के थ्रू पढ़ते हैं। देखो, memory level, understanding level, reflective level. इसका कंसर्न क्या है? मेमोरी लेवल का कंसर्न है सिर्फ मेमोरी, अंडरस्टैंडिंग लेवल का कंसर्न है mastery over concept, obviously concept पे एकदम मास्टरी करना, पूरी तरीके से समझ जाना। और रिफ्लेक्टिव का कंसर्न है प्रॉब्लम सॉल्व करना। टीचर क्या है मेमोरी लेवल पे ऑथोरिटेरियन है, क्योंकि उसी पे पूरा रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि स्टूडेंट को चीज़ें याद करवाई जाए। अंडरस्टैंडिंग लेवल पे भी वो ऑथोरिटेरियन है, क्योंकि इसमें वही क्या करता है, स्टूडेंट को समझाता है कॉन्सेप्ट को ना, जब तक ना स्टूडेंट पूरी तरीके से समझ पा रहे। और रिफ्लेक्टिव में टीचर है डेमोक्रेटिक, जो मैंने अभी बताया कि वो स्टूडेंट्स का सुनता है। स्टूडेंट मेमोरी लेवल पे पैसिव होते हैं क्योंकि उनको कुछ नहीं करना, उनको बस टीचर को ही एकदम डीटो फॉलो करना है। अंडरस्टैंडिंग पे वो पार्टली एक्टिव है, यानी वो थोड़ा सा पैसिव भी होते हैं क्योंकि उनको पहले तो सुनना है टीचर का, फिर वो एक्टिव होते हैं क्योंकि फिर उन्हें खुद भी अपना जो कंसेप्ट है वो दिमाग में बैठाना होता है। रिफ्लेक्टिव में वो मोस्ट एक्टिव होते हैं। फिर देखते हैं प्रोपोनेंट कौन था। मेमोरी लेवल पे हार्बर्ट था, जिनका हार्बर्ट का फाइव स्टेप अप्रोच हमने पढ़ा है। फिर अंडरस्टैंडिंग लेवल पे मॉरिसन, जिनका मॉरिसन का एक फॉर्मूला था और फिर मॉरिसन का एक मॉडल था जिसको हम बोलते हैं यूनिट अप्रोच और मास्टरी लर्निंग अप्रोच। फिर था रिफ्लेक्टिव लेवल का हंट, जो हमने अभी पढ़ा। पर्पस क्या है मेमोरी लेवल का? पर्पस क्या था? क्रैमिंग और रोट रोट लर्निंग, यानी सिर्फ रटना, चीज़ों को सिर्फ याद करो, समझना नहीं है। अंडरस्टैंडिंग पे क्या था? कंप्लीट अंडरस्टैंडिंग, इस पे आके आप समझो कंसेप्ट को। और रिफ्लेक्टिव का है एप्लीकेशन ऑफ अंडरस्टैंडिंग, जो आपने समझा है आप उसे अप्लाई करो। थॉटफुलनेस मेमोरी लेवल है लीस्ट थॉटफुल या फिर थॉटलेस, इसमें कुछ भी स्टूडेंट को सोचना नहीं होता। अंडरस्टैंडिंग लेवल है अपर थॉटफुल, यानी इसमें वो थोड़ा तो सोचता है क्योंकि उसे खुद समझना है। और रिफ्लेक्टिव लेवल है सबसे ज़्यादा थॉटफुल, हाईएस्ट थॉटफुल। अब सेंटर क्या होता है?
Memory level पे है सब्जेक्ट सेंटर्ड, क्योंकि उसमें उस पर्टिकुलर सब्जेक्ट को याद करना है। अंडरस्टैंडिंग भी सब्जेक्ट सेंटर्ड ही है, क्योंकि उस पर्टिकुलर कॉन्सेप्ट को, उस यूनिट को समझना है। और रिफ्लेक्टिव है प्रॉब्लम सेंटर्ड, इसमें एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट नहीं होता, इसमें एक रियल प्रॉब्लम होता है। Interaction between teacher and student memory level पे ज़ीरो, मेमोरी लेवल पे कोई इंटरेक्शन नहीं होता। Understanding पे not much, बहुत ज़्यादा नहीं होता, थोड़ा सा होता है क्योंकि स्टूडेंट को समझना है, तो अगर वो समझ नहीं पाता तो वो टीचर से पूछता है। और रिफ्लेक्टिव पे बहुत ज़्यादा मच इंटरेक्शन, बहुत ही ज़्यादा इंटरेक्शन होता है। Main job of teacher memory level पे क्या है? Make students retain facts. Student को सिर्फ चीज़ों को याद करवाना कि उनके दिमाग में जो चीज़ें हैं वो वो रिटेन कर पाए, रिकॉल कर पाए, जब ज़रूरत है तब उसे याद भी कर पाए, ठीक है। अंडरस्टैंडिंग का क्या है? Make students have full command over subject matter. Subject पे स्टूडेंट का फुल कमांड हो, यानी हमने पढ़ा था कि जब तक स्टूडेंट फुल्ली नहीं समझेगा स्टूडेंट को समझाना है, सॉरी टीचर को समझाते रहना है। फिर रिफ्लेक्टिव पे क्या है? Guide students to solve problem. इसमें टीचर गाइड करेगा, डायरेक्टली कुछ नहीं करेगा, बस स्टूडेंट को गाइड करेगा, करना एक्चुअली स्टूडेंट को ही है। फिर देखते हैं टीचर सेंटर्ड मेमोरी लेवल पे, हाँ ये टीचर सेंटर्ड होता है क्योंकि इसमें टीचर की सबसे ज़्यादा काम होता है। अंडरस्टैंडिंग में भी येस ये टीचर सेंटर्ड होता है। रिफ्लेक्टिव नो, ये टीचर सेंटर्ड नहीं होता है। Learner centred memory level नहीं होता, अंडरस्टैंडिंग लेवल नहीं होता। Reflective level yes it is learner centred क्योंकि इसमें स्टूडेंट्स खुद सबसे ज़्यादा पार्टिसिपेट करते हैं, एक्टिव सबसे ज़्यादा होते हैं। अब देखो मोटिवेशन मेमोरी लेवल पे एक्सट्रिंसिक, यानी मेमोरी लेवल पे स्टूडेंट्स को मोटिवेट करना है, टीचर मोटिवेट करता है, वो खुद से मोटिवेटेड नहीं होते। अंडरस्टैंडिंग में भी टीचर ही मोटिवेट करता है स्टूडेंट को, और रिफ्लेक्टिव में मोटिवेशन खुद अपने अंदर से आता है स्टूडेंट का, इंट्रिंसिक। हाँ अब रिफ्लेक्टिव में हमने जो देखा कि सोशल मोटिवेशन भी होता है, लेकिन इंट्रिंसिक होना मतलब स्टूडेंट का खुद मोटिवेटेड होना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। तो आज था यही सेशन। अगर आपको सेशन अच्छा लगता है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, अपना फीडबैक ज़रूर दीजिए कमेंट्स में। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए for more such content. Telegram channel की लिंक और प्रीवियस सेशंस की लिंक डिस्क्रिप्शन में है। और मेमोरी लेवल और अंडरस्टैंडिंग लेवल को हमने एक दो अलग-अलग वीडियो उसका है जो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। Thank you so much.